नमस्कार दोस्तों, मैं फरमान खान आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत करता हूं। और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं एक नया टॉपिक और उसका नाम है नेटवर्किंग। इस टॉपिक का वेटेज हर एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा है, चाहे वो एग्जाम VYAPAM का हो, IBPS PO हो या फिर PSC हो, इसके क्वेश्चन आते ही आते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस महत्वपूर्ण टॉपिक को। हमारा पहला क्वेश्चन है, वह प्रोग्राम जिसका इस्तेमाल सर्च इंजन के द्वारा किया जाता है कहलाता है। ब्राउज़र, इंटरनेट, HTTP और वेब क्रॉलर। तो यहाँ पर हम देखेंगे ब्राउज़र होते क्या हैं। ब्राउज़र का मतलब होता है ऐसे एप्लीकेशन प्रोग्राम जिसका इस्तेमाल किसी भी वेब पेज को एक्सेस करने के लिए किया जाता है। इंटरनेट क्या है? इंटरनेट एक सर्विस है जो वेन पर आधारित है। तीसरा है HTTP, hyper text transfer protocol. चौथा है वेब क्रॉलर। अब वेब क्रॉलर क्या होते हैं? तो वेब क्रॉलर होते हैं किसी भी सर्च इंजन के द्वारा इस्तेमाल में लाए जाने वाले विशेष प्रोग्राम जिसका इस्तेमाल वेब पेजेस को सर्च करने के लिए किया जाता है। तो यहाँ आंसर हमसे क्या पूछा गया? सर्च इंजन के द्वारा इस्तेमाल में लाए जाने वाला, तो आंसर हो जाएगा हमारा डी। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। निम्न में से किसका इस्तेमाल एक ही माध्यम में एक से अधिक सिग्नल को भेजने के लिए किया जाता है? मल्टीप्लेक्सिंग, मॉड्यूलेशन, ब्राउजिंग और सर्फिंग। तो मल्टीप्लेक्सिंग क्या होती है? तो मल्टीप्लेक्सिंग एक ऐसी, एक ऐसी तकनीक है जिसका इस्तेमाल हम एक ही माध्यम में कई सारे सिग्नल को भेजने के लिए करते हैं। मॉड्यूलेशन क्या होता है? तो मॉड्यूलेशन का इस्तेमाल हाई फ्रिक्वेंसी और लो फ्रिक्वेंसी सिग्नल को एक साथ मर्ज करके डाटा को भेजने के लिए होता है। तीसरा है ब्राउजिंग। ब्राउजिंग का मतलब क्या हो जाता है? ब्राउजिंग का मतलब हो जाता है कि वेब पेजों को सर्फ करना, एक पेज से दूसरे पेज पर जाना। तो हमसे पूछा क्या गया है? हमसे पूछा गया है एक ही माध्यम में एक से अधिक सिग्नल को भेजने के लिए, तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा ए, मल्टीप्लेक्सिंग। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे हम। इंटरनेट पर एक वेब पेज से दूसरे वेब पेज पर जाना डैश कहलाता है। जैसे मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही आपको बताया हुआ है कि जब भी हम क्या करते हैं, एक वेब पेज से दूसरे वेब पेज पर जंप करते हैं, इस चीज़ को हम क्या बोलते हैं? ब्राउजिंग बोलते हैं। ब्राउजिंग नहीं होगा तो हम सर्फिंग बोलते हैं। तो हमने देखा चार ऑप्शंस में क्या है, सर्फिंग दे रखा है, तो हमारा आंसर हो जाएगा ए, सर्फिंग। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। डैश एक समूह है जहां पर कई सारे डिवाइसेस एक साथ डेटा और संसाधनों को शेयर करते हैं। Internet, world wide web, LAN और नेटवर्क। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ये जो आपका क्वेश्चन है एक तरह से डेफिनेशन है, डैश एक समूह है। तो क्या एक समूह है? तो हमने देखा कि इंटरनेट एक समूह नहीं है, इंटरनेट एक सर्विस है, तो इसका आंसर इंटरनेट तो हो नहीं सकता। फिर अब वर्ल्ड वाइड वेब, तो वर्ल्ड वाइड वेब वेब क्या है? तो ये भी इंटरनेट पर आधारित एक सुविधा है, तो इसका आंसर बी भी नहीं हो सकता। लैन, लैन एक समूह होता है, बिल्कुल सही है, और नेटवर्क भी एक समूह होता है, तो आंसर या तो सी है या फिर डी है। अब बात की जाती है कि आप लैन और नेटवर्क में क्या लगाएंगे, तो यहाँ प्रायोरिटी दी जाएगी नेटवर्क को। क्यों? क्योंकि लैन क्या है, एक विशेष प्रकार का नेटवर्क है, तो नेट का आंसर हो जाएगा हमारा डी। नेटवर्क एक समूह है जहां पर कई सारे डिवाइसेस एक साथ डेटा और संसाधनों को शेयर करते हैं, तो इसका आंसर हो गया हमारा डी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
संचार का एक माध्यम जहां पर सुचालक का इस्तेमाल नहीं किया जाता। तो पहले हम ये जान लेते हैं कि भाई संचार के माध्यम होते कितने प्रकार के हैं। तो नेटवर्किंग में दो तरह के मीडियम इस्तेमाल में लाए जाते हैं, गाइडेड मीडियम और अनगाइडेड मीडियम। तो गाइडेड मीडियम का मतलब हो जाता है कि भाई ऐसे माध्यम जहां पर सिग्नल हमेशा एक निश्चित दिशा की ओर प्रोपोगेट करता है, और अनगाइडेड का मतलब हो जाता है एक ऐसा माध्यम जहाँ पर सिग्नल ओमनी डायरेक्शनल होता है, मतलब चारों ओर प्रोपोगेट करता है। तो हम क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो यहाँ ऑप्शन दे रखे हैं twisted pair cable, coaxial cable, ethernet cable और ओएफसी केबल। और पूछा यह गया है कि जहाँ सुचालक का इस्तेमाल नहीं किया जाता। तो हम सभी जानते हैं कि वायर्स में अधिकतम किसका इस्तेमाल करते हैं, धातु का इस्तेमाल करते हैं। क्यों? क्योंकि वो सुचालक होती हैं। तो अब ये पूछा गया है कि इनमें से कौन सा केबल ऐसी है जहाँ धातु का इस्तेमाल नहीं किया जा रहा। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा हमारा ओएफसी केबल। अब भाई ओएफसी केबल में धातु का इस्तेमाल नहीं होगा तो किसका इस्तेमाल होगा? तो ओएफसी केबल में धातु की जगह पर हम इस्तेमाल करते हैं सिलिका का या फिर ग्लास का, ऑप्टिकल फाइबर केबल, और ये सब सबसे तेज गति उपलब्ध करवाता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। वह प्रोग्राम जो देखने में उपयोगी लगते हैं तथा फ्री वेबसाइट और प्रोग्राम के लालच में यूजर के द्वारा डाउनलोड कर लिए जाते हैं तथा जिनका प्रयोग सूचनाओं की चोरी के लिए किया जाता है, मालवेयर, ट्रोजन हॉर्स, वायरस और कीलॉगर। तो होता क्या है कि कंप्यूटर को नुकसान पहुंचाने वाले सारे के सारे प्रोग्राम, सारे के सारे एप्लीकेशंस के एक हम कॉमन टर्म यूज़ करते हैं, उसका नाम है मालवेयर। ठीक है, तो यहाँ तो मालवेयर के बारे में बात नहीं, यहाँ स्पेसिफिक बात की गई है कि जो कहाँ से आते हैं, फ्री वेबसाइट और प्रोग्राम के लालच में आ जाते हैं। तो यहाँ पर हमारा आंसर हो जाता है ट्रोजन हॉर्स। क्यों ट्रोजन हॉर्स क्यों हो जाता है? क्योंकि ऐसे प्रोग्राम जो किसी उपयोगी प्रोग्राम के साथ में छिपे रहते हैं और सिस्टम में इंस्टॉल होने के बाद यूज़र की इन्फॉर्मेशन को चोरी कर कर हैकर तक पहुंचाते हैं, तो उन्हें हम ट्रोजन हॉर्स कहते हैं। तो यहाँ आंसर हो जाएगा हमारा बी। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे हम। एक ऐसी प्रक्रिया जिसमें यूज़र की पहचान की जाती है। तो ये क्वेश्चन काफ़ी बार एग्जाम में आता है और आपको याद रखना है, सिंपल क्वेश्चन और लोग फिर भी इसमें गलतियाँ कर बैठते हैं। तो होता है यूज़र की पहचान, पहचानने को हम बोलते हैं ऑथेंटिकेशन। यूज़र तो यूज़र ही रहेगा। तो यहाँ देखो यूज़र ऑथेंटिकेशन कहीं लिखा हुआ है, बिल्कुल लिखा हुआ है, तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा बी, यूज़र ऑथेंटिकेशन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे अब हम। निम्न में से क्या सर्वाधिक तेज गति से कार्य करने वाला इंटरनेट कनेक्शन है? Broadband connection, cable connection, wireless broadband connection और इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर बड़ा सिंपल हो जाए कि हम दिन भर टीवी पर ऐड देखते हैं जहां पर हमें ब्रॉडबैंड कनेक्शन के ऐड आते रहते हैं। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि हमारा आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ हमारा आंसर हो जाएगा ब्रॉडबैंड कनेक्शन। अब वायरलेस ब्रॉडबैंड क्यों नहीं हुआ? क्योंकि जब भी हमें कंपेयर करना हो एक वायरलेस और एक वायर्ड से, तो हमेशा स्पीड वायर्ड की अधिक मानी जाएगी। तो यहाँ आंसर हमारा क्या रहेगा, ए, ब्रॉडबैंड कनेक्शन। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे अब हम। हैशिंग संबंधित है, तो हैशिंग एक प्रक्रिया है। अब ये किससे संबंधित होती है? तो हैशिंग का सीधा सीधा संबंध होता है हमारे ईमेल से। अब हैशिंग क्या होती है, किस तरह से काम करती है, इसके बारे में हम आगे की वीडियोज़ में देखेंगे। तो चलिए दोस्तों आगे चलेंगे। वह प्रोटोकॉल जिसका इस्तेमाल ब्रॉडबैंड कनेक्शन के साथ किया जाता है। अब आप जब ये क्वेश्चन देख रहे हैं, ये क्वेश्चन ये मान लीजिए कि ज़्यादातर VYAPAM के एग्जामों में ये आपको मिल जाएगा, मतलब ये बोल सकते हैं कि VYAPAM का ये फेवरेट क्वेश्चन है। इवन आपके बैंकिंग के एग्जाम में भी ये काफ़ी बार पूछा गया है। तो ब्रॉडबैंड हमने आपको बताया हुआ सबके तेज इंटरनेट कनेक्शन होता है, तो यहाँ विशेष प्रकार के प्रोटोकॉल का इस्तेमाल किया जाता है, उसका नाम होता है DHCP, डायनेमिक होस्ट कॉन्फ़िगरेशन प्रोटोकॉल। और इस प्रोटोकॉल का इस्तेमाल होता है सिस्टम में डायनेमिक आईपी एड्रेस को जनरेट करने के लिए और सिस्टम को लगातार इंटरनेट से जोड़े रखने के लिए। तो आंसर हमारा यहाँ क्या रहेगा, डी रहेगा। चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे। वह नेटवर्क जिसमें यूज़र वायरलेस कनेक्शन का इस्तेमाल एक दूसरे के जोड़ने के लिए करते हैं तथा जिसका प्रयोग व्यापारिक तौर पर नहीं किया जाता, पैन, मैन, वैन और लैन। ऑप्शन देख के हमें समझ में आया कि हम एक नेटवर्क के बारे में बात करने वाले हैं। हम सभी जानते हैं नेटवर्क कई प्रकार के होते हैं, लैन होता है, मैन होता है, वैन होता है, सैन होता है, कई अलग अलग तरह के नेटवर्क हैं। अब यहाँ कंडीशन दे रखी वायरलेस, तो हमने बोला गया कि वायरलेस नेटवर्क है। दूसरा क्या है, व्यापारिक प्रयोग नहीं होता। तो इन दोनों क्राइटेरिया को पूरा करने वाला सिर्फ एक ही नेटवर्क होता है, उसका नाम होता है पैन, पर्सनल एरिया नेटवर्क। अर्थात एक ऐसा नेटवर्क जिसे हम ब्लूटूथ या फिर वाईफाई का इस्तेमाल करते हुए बनाते हैं और जिसका इस्तेमाल पर्सनल इन्फॉर्मेशन को शेयर करने के लिए किया जाता है। तो यहाँ आंसर रहेगा हमारा ए, पैन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। एक ऐसी तकनीक जिसमें माध्यम की कुल बैंडविड्थ को कई सारे सिग्नल के द्वारा आपस में शेयर किया जाता है, जिससे एक साथ कई सारे सिग्नल माध्यम में भेजे जा सकें। जैसे मैंने पिछले क्वेश्चन पिछले क्वेश्चन में आपको बताया था कि मल्टीप्लेक्सिंग एक ऐसी तकनीक है जिसका इस्तेमाल करके हम एक साथ कई सारे सिग्नल भेज सकते हैं। तो यहाँ हमने देखा कि भाई मल्टीप्लेक्सिंग दो ऑप्शन में, या तो बी में और डी में, तो ये और सी तो आंसर हो नहीं सकता। अब क्या होगा, अब यहाँ हम देख रहे हैं कि फ्रीक्वेंसी को डिवाइड कर रहे हैं, तो आंसर क्या मल्टीप्लेक्सिंग तो है लेकिन किसकी, फ्रीक्वेंसी की। तो यहाँ आंसर हो जाएगा हमारा बी, फ्रीक्वेंसी मल्टीप्लेक्सिंग। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे अब हम। इंटरनेट पर जानकारियों को गोपनीय रखने के लिए डैश का यूज किया जाता है। हम सभी जानते हैं यार इंटरनेट पर बहुत सारी इन्फॉर्मेशन उपलब्ध है और इन इन्फॉर्मेशन की सुरक्षा करना काफ़ी ज़्यादा जरूरी हो जाता है, क्योंकि अगर आपकी इन्फॉर्मेशन, बहुत सारी जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है, बैंकिंग इन्फॉर्मेशन यदि आपकी ओपन हो जाएंगी तो आपका खाता खाली हो सकता है या फिर आपकी पर्सनल जानकारियों का दुरुपयोग किया जा सकता है। तो इंटरनेट कंपनियां क्या करती हैं, कई अलग अलग तरह के प्रोटोकॉल इस्तेमाल करती हैं। तो यहाँ पर जो प्रोटोकॉल इस्तेमाल होने वाला है उस प्रोटोकॉल का नाम है S S L, secure socket layer. तो यहाँ आंसर हो जाएगा हमारा डी। चलिए, वह प्रोटोकॉल जो सर्वर के लिए कार्य करता है तथा जिसका कार्य मेल बॉक्स को मैनेज करना है, डैश कहलाता है। अब ये जो क्वेश्चन आप देख रहे हैं ये भी एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा बार पूछा गया है, स्पेशली बैंकिंग में। तो बैंकिंग सेक्टर में इस क्वेश्चन को काफ़ी बार पूछते हैं। तो यहाँ पर जब भी बोला जाए कि भाई वह प्रोटोकॉल जो सर्वर के लिए मेल बॉक्स मैनेजर का कार्य करता है, तो मेल बॉक्स मैनेजर का कार्य करता है P O P, post office protocol. तो यहाँ आंसर हो जाएगा हमारा सी। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे हम, जो हमारा लास्ट क्वेश्चन भी है। तो निम्न में से कौन सा प्रोटोकॉल ईमेल से संबंधित है? तो ईमेल से संबंधित प्रोटोकॉल कौन सा हो जाएगा? तो स्लिप, पी टू पी या फिर एक्स फोर हंड्रेड। तो होता क्या है कि ईमेल से एक ओल्ड मॉडल है ईमेल का, और उस ओल्ड मॉडल में एक प्रोटोकॉल इस्तेमाल किया जाता है, उसका नाम था एक्स फोर हंड्रेड। तो यहाँ आंसर हो जाएगा हमारा सी। तो चलिए दोस्तों यहाँ खत्म हो जाते हैं हमारे आज के क्वेश्चन। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप हमारे चैनल को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और यदि इसमें कोई कमी लगी हो, यदि अपने आपको अपने सुझाव देना हो तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। इसके अलावा मैंने एक और सीरीज बना रखी है, वो है एम एस वर्ड की। तो उस एम एस वर्ड की सीरीज को आप डिस्क्रिप्शन से देख सकते हैं। उस आप आई बटन पर क्लिक करके भी वो सीरीज देख पाएंगे। आप अपना सपोर्ट बनाए रखिए और इस तरह से मैं आपके लिए कई अलग अलग टॉपिक की वीडियो बनाता रहूँगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।